सो है गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे REC Limited को लेकर। REC Limited है, पीएफसी फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, ठीक है, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन, उसके अंदर भी काफी शानदार रैली बनी हो रही है REC Limited के अंदर भी। आखिरकार इस स्टॉक्स के अंदर जो है अभी तेजी के पीछे का रीजन क्या है वो जानने की कोशिश करेंगे। कल के दिन एक बड़ी जो खबर है वो कंपनी की तरफ से आई थी, उसके साथ साथ सुबह भी एक बड़ी खबर आते हुए नजर आई है। इन दोनों खबरों का जो असर है वो स्टॉक के ऊपर बिल्कुल पॉजिटिव हमें दिखाई दिया है और जिसकी वजह से ये स्टॉक आपको अभी के टाइम सात से आठ परसेंट की तेजी पर दिखाई दे रहा है। तो चलिए जानते हैं डिटेल में भी क्या ये स्टॉक चार सौ रुपये के लेवल टच कर पाएगा या फिर नहीं। तो चलो फटाफट से देखते हैं सबसे पहले जो खबरें आई हैं वो, उसके बाद इसका चार्ट वगैरह देखेंगे। वैसे तो स्टॉक एक फ्रेश हाई आज के दिन लगा चुका है और जो वॉल्यूम आई है तीन करोड़ छब्बीस लाख के करीब वॉल्यूम आई है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले जो न्यूज है वो। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी कंपनी की तरफ से ये नोटिस पब्लिश किया गया है, ठीक है। इस नोटिस के चलते यहाँ पर हमें पता चला है कि जर्नल बिजनेस अपडेट आते हुए नजर आई है, जहां पर पता चला है कि देख सकते हो अभी REC Limited की तरफ से जो अभी नोटिस पब्लिश किया गया, जिसके अंदर बताया गया है कि कंपनी ने जो अभी डिसबर्समेंट जो अभी एक लाख करोड़ प्लस का जो अभी अचीव कर लिया है इस साल के दौरान, जबकि ये सेम, ये सेम आप लोग देखोगे भी पिछले आठ महीनों में, ठीक है, पिछले आठ महीनों में यानी कि दो हज़ार तेईस के आठ महीनों में ये लगभग छियालीस हज़ार करोड़ के आसपास था और वहाँ से आप लोग देखोगे एक लाख करोड़ पर पहुँचना ये आप में एक बहुत बड़ी बात है। तो इसका भी पॉजिटिव असर हमें जो है स्टॉक के ऊपर देखने को मिला है। तो चलिए उसके बाद आप लोग देखोगे एक और कल के दिन अपडेट आई थी वो, ठीक है, ये तो आज आई है, एक आई थी कल के दिन जो फंड के रिगार्डिंग है, चलिए वो और आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी जी बिजनेस की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हमें जो अभी ये खबर देखने को मिली है, जहां पर बताया गया पावर फाइनेंस कंपनी बाजार से जुटाएगी 1.5 लाख करोड़। पीएसयू स्टॉक ने इस साल जो है अभी लगभग 200 परसेंट के बम्पर रिटर्न दिए हैं। यहाँ पर बातचीत चल रही है आखिरकार किसकी, REC Limited की। जी हाँ, REC Limited के बारे में बात चल रही है कि 200 परसेंट के इस साल में से रिटर्न निकाल के दिए दो हज़ार तेईस में और 1.5 लाख करोड़ रुपए जो अभी आप लोग देखोगे बाजार से जुटाएगी और यही सबसे बड़ा कारण रहा है स्टॉक में आज की इस रैली का। देख सकते हो जो अभी पीएसयू पावर फाइनेंस कंपनी है REC Limited ने शेयर बाजार को भेजी सूचना में कहा कि बोर्ड की अहम बैठक में इस जो फिस्कल मार्केट बोरोइंग को बढ़ाकर 1.5 लाख करोड़ रुपए कर दिया गया। इस साल में जो ना इसने 200 परसेंट के बम्पर रिटर्न्स निकाल कर दिए हैं। तो 30 नवंबर यानी कल के दिन जो ना अभी ये बोर्ड मीटिंग हुई थी, वहां पर कंपनी जो ना अभी पहले जो योजना बनाई थी इन्होंने 1.2 लाख करोड़ रुपए जुटाने की बनाई थी, ठीक है, लेकिन अब उसे बढ़ाकर जो ना अभी आप लोग देखोगे कल की बोर्ड मीटिंग में 1.5 लाख करोड़ रुपए कर दिया गया है। तो यानी कि डेढ़ लाख करोड़ के आसपास जो कंपनी है वो फंड जुटाएगी ठीक है। और इसी के कारण आप लोग देखोगे इस स्टॉक में ये ज़बरदस्त रैली बनी है। तो ये दो न्यूज़ें आते हुए नजर आई है और स्टॉक में एक ज़बरदस्त रैली बनी है। दूसरी तरफ पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के अंदर भी आप लोग देखोगे काफ़ी शानदार रैली है, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखो ये स्टॉक मैंने जो ना अभी पहले दो सौ सतहत्तर रुपये के आसपास था, यहाँ पर स्टॉक में एक डीप भी बना था भाई, ठीक है। मार्केट में क्रैश की वजह से ये स्टॉक नीचे में दो सौ पैंतालीस के आसपास है। वहाँ पर भी आपको बोला था कि लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक में होल्डिंग करके चल सकते हो। फिर यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ स्टॉक में, उस ब्रेकआउट पर भी आपको बोला था कि स्टॉक को यहाँ से भी पिक कर सकते हो, जो आने वाले टाइम में ये चार सौ रुपये तक के मूवमेंट आपको ऊपर में दिखा सकता है। और वही हुआ, यहाँ से स्टॉक जो अभी नॉन स्टॉप चला है। और अभी के टाइम आप लोगों देखोगे भी जो इसका सपोर्ट है ना नीचे में वो तीन सौ पैंता-, तीन सौ पचास के आसपास के है, जी हाँ थ्री फिफ्टी के आसपास का सपोर्ट है। और ऊपर में टारगेट की बात की जाए तो स्टॉक यहाँ से आपको चार सौ पचास रुपये तक के जो मूव है ऊपर में दिखा सकता है। और ये होगा अभी क्वार्टर थ्री रिजल्ट से पहले, ठीक है। तो क्वार्टर थ्री रिजल्ट से पहले स्टॉक आपको चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये तक के जो मूवमेंट है ऊपर में दिखा सकता है। अगर आप लोग फ्रेश एंट्री के बारे में सोच रहे हो तो थोड़ा बहुत डीप आने के बाद जो अभी स्टॉक को, अ, पकड़ना I think सही रहेगा। अभी के टाइम स्टॉक में एक अच्छी खासी रैली है, अगर थोड़ा बहुत स्टॉक नीचे आए तो एक अच्छा खासा मौका बन सकता है 350 का नीचे में सपोर्ट लेके इसके अंदर एंट्री का। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और आपका जो सबसे बड़ा डाउट था कि स्टॉक में तेजी क्यों बन रही है वो क्लियर हुआ होगा। दो बड़ी खबरों के चलते स्टॉक में ये रैली बनी है। And thank you for watching the video.